कांगरेस ने का गोष्णा पत्र जिसको न्याय पत्र नाम दिया है कांगरेस अन्याय के पहाड़ पे बेठी वी सदेवपुरी देश के किसां, गरी, मजदूर, युवा सब के साथ अन्याय करते वे उन्हें अपना समय गुजारा है अन्याय महिलाओ के साथ हमारे 29 सीट पर 29 में से केवल एक जगे कांगरेस लड़ा रही उसके उल्टा भाजपा छे जगे लड़ा रही हिस्सेदारी परिवार से बाहर नहीं आने दे रहे हैं सबी कांगरेस के बड़े नेता से लेके अपोजिशन के इंडिया गटबंदन के सब लोग अपने परिवार से बाहर किसी की हिस्सदारी बरदास्त नहीं करते अन्याय कहां कहां कौन कौन से घुटाले उनके दरक नहीं किये गए गरीब के साथ किसान के साथ मजदूर के साथ किसी का भी कोई भी पैसा उनके हक कभी उनके खाते में नहीं जाने दिया खुद कांग्रेस के प्रदानमंत्री राहूल गांधी के पिता केते थे कि हम एक रुपिया पहुचाते है पंद्राँ पिस्सा पहुचता है उसके उलेट मानने मोधी जी के नेतरत में पूरा का पूरा पैसा संबंदित हितिधारकों को महुच रहा है इसका मतलब ही है कि अपने आप इसपस्त है कि ये केवल चुनाओ की देश्टी से करम कांड है कांग्रेस का अंग्रेस एक हरी वी लड़ाई लड़ रही है मेरे इस बात का संतोर से कि पूरा प्रदेश मोधी में है और माननी मोधी जी के नेतरत में पूरे देश में अलग बहार हवा चल रही है एक नई रितू का खासकराजनीतिक रितू ये भाषपा को 400 पार के तरब ले जाने के तरब बढ़ रही है अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें विबेक गुपता 93, 29, 78, 49